नमस्कार, आप देख रहे हैं news broadcast चौबीस। मैं हूं आपके साथ अंजू भाटी। इस वक्त मैं मौजूद हूं खिड़की दोला, जो कि गुरुग्राम सेक्टर तिरासी में एंटरटेनमेंट हॉल है, मॉल है, जहां पर आपको मैं बता दूं एक मूवी रिलीज हुई है, एक फिल्म रिलीज हुई है जिसका नाम है लख्मीचंद। बहुत ही दमदार फिल्म है। उन्हीं उसी फिल्म के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर या यूं कहिए कि मेन रोल लीड जो निभा रहे हैं Yashpal Sharma जी, वो हमारे साथ मौजूद हैं। चलिए जानते हैं कि जो लोक गायक है लख्मीचंद, उनके किरदार से किस तरीके से प्रभावित हुए। सर, जो ये आप भूमिका निभा रहे हैं इस फिल्म में, तो उनके किरदार से किस तरीके से प्रभावित हुए आप?
नहीं, मुझे राजू मान जी हैं जो हमारी स्टोरी के राइटर हैं, जो स्टोरी के लेखक हैं, जो लिखी है स्टोरी उन्होंने, और उन्होंने मुझे बताया क्योंकि एक सांगी की फिल्म मुझे करनी है, तो राजू मान जी बोले कि अगर सांगी की फिल्म बनानी है तो dada lakhmi से बड़ा कोई सांगी पैदा नहीं हुआ है।
जी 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 जी।
और फिर मुझे भी ऐसा लगा, मुझे क्योंकि मैंने उससे पहले सुना नहीं था बहुत ज़्यादा, तो फिर मुझे उन्होंने दो सीन सुनाए, पहला और आखिरी। वो सीन सुन के मैं हिल गया। एक सीन तो यहाँ है जो जहाँ मैं मरता हूँ, दूसरा सीन पार्ट टू में आएगा, एंड में है क्योंकि वो एंड वाला सीन है। तो वो वो जो उसकी, फिर मैंने उनकी कविताएं पढ़ना शुरू की। ये सीन सुन के मैंने ग्यारह सौ रुपये उनको दिए कि आप शुरू करते हैं काम। और वो दिन है आज दो हज़ार सोलह का, और आज छः साल से ऊपर हो गया। आज हमारा सपना जो है बिल्कुल साकार हो गया है बिल्कुल। और सारे producer, executive producer Rampal Ballara ji, Ravindra Rajawat ji और अमित भारद्वाज जी, जिन्होंने ये आज शो ऑर्गेनाइज़ किया है, तो सब लोगों ने बहुत हेल्प किया है और बहुत ही खून पसीना एक किया है। अड़तालीस डिग्री की टेम्परेचर में मैंने, मुझे याद है अभी तक सब काले हो गए थे, मतलब मैं भी, मैं मरने
छह महीने की कड़ी मेहनत इस फिल्म में लगाई गई है सर।
छः साल, जी जी छः साल, छः साल हो गए हैं।
छह साल। जी
पाँच साल में ये बन के तैयार हो गई थी, लेकिन एक साल से रिलीज़ नहीं हो पा रही थी, कभी कुछ कभी कुछ, कभी कोरोना कभी कुछ कुछ हो रहा था।
जी जी
लेकिन अब जा कर के हमने, हम नेशनल अवार्ड का वेट कर रहे थे। इस फिल्म को राष्ट्रपति से नेशनल अवार्ड मिला है अभी तीस सितंबर को, रविंद्र जी को और मुझे एज ए प्रोड्यूसर डायरेक्टर। और अड़सठ इंटरनेशनल अवार्ड मिल चुके हैं पूरी दुनिया में। और ये इकलौती फिल्म है Haryana की जो दुनिया के सबसे बड़े फेस्टिवल जो कांस में होता है वहाँ दिखाई गई ऑनलाइन नौ जुलाई दो हज़ार बीस को। ऑनलाइन, क्योंकि ऑफलाइन नहीं था, कोरोना का लहर चल रहा था, तो बहुत सारी उम्मीदें हैं। काफ़ी टाइम के बाद अब भीड़, हमें एक बड़ी खुशी है कि अमिताभ बच्चन की ऊंचाई से ज़्यादा भीड़ हमारे उसमें है।
dada lakhmi में। और मैं अमिताभ जी को जब भी मिलूंगा ज़रूर बताऊंगा ये बात विद प्राउड, मतलब not not घमंड से नहीं, पोलाइटली बताऊंगा, because he is my legend personality. तो बस यही है कि ये जो भीड़ है अभी तक तो दस परसेंट लोगों ने भी नहीं देखी Haryana में, दस क्या पाँच परसेंट लोगों ने भी नहीं देखी है। तो बस यही गुजारिश है कि अपने स्कूल के बच्चों को दिखाएं, बूढ़ों को दिखाएं, बूढ़ों को और बच्चों को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि यंग जनरेशन तो चली जाती है लेकिन बच्चों को कोई लेके नहीं जाएगा, बूढ़ों को कोई लेके नहीं जाएगा। मैं कह रहा हूँ उनको ज़रूर दिखाएं। मैंने देखे हैं नब्बे नब्बे साल के बूढ़े जो ज़िंदगी में पहली बार सिनेमा हॉल आए हैं। dada lakhmi ने भी इतने इतने परंपराएं तोड़ी हैं ना कि मैं बता नहीं सकता।
जी
परंपराएं तोड़ने का मतलब इसमें कोई हीरोइन नहीं है, इसमें एक थप्पड़ भी नहीं है उसके नाम पे, क्या बोलते हैं, वायलेंस के नाम पे, इसमें कोई सेक्सी सीन नहीं है, इसमें कोई आइटम सॉन्ग नहीं है, इसमें कॉमेडी बहुत कॉमेडी नहीं है, भौंडी कुछ भी ऐसी इसमें। अच्छा, एक उप, ये ऊपर से haryanvi, ऊपर से पार्ट टू, पार्ट टू बनेगा अभी आधी फिल्म, तो ये सारे चैलेंजेस जो हैं
जी। तो अभी सस्पेंस है, पार्ट टू में मेन चीज़ें पता चलेंगी कि क्या कुछ कला संस्कृति जो haryanvi आपने यहाँ पे इस मूवी में झलकाई हैं वो पार्ट टू में पता चलेगा।
बिल्कुल नहीं, इसमें भी है, इसमें सब कुछ है, लेकिन जो dada lakhmi का एक्चुअल काम है ना, जो ब्रह्म ज्ञान, जो उनकी कविताई है, जो उनके रागणियां हैं, जो जिनकी वजह से उनको शेक्सपियर बोला जाता है, उनको कालिदास बोला जाता है, कबीरदास बोला जाता है, भविष्यवक्ता बोला जाता है, वो जो dada lakhmi है, उनके जो किस्से कहानियां हैं वो पार्ट टू में आएंगे। अभी बच्चे की कहानी है, जब बच्चा होता है और एक यंग है, उनकी कहानी है, तो पार्ट टू में मेरा ज़्यादा मेन होगा।
इस फिल्म में ऐसी क्या खास बात है जो लोगों से लेके बच्चों तक एक अच्छा संदेश जा रहा है, उसके बारे में बताइए।
ये तो लोगों से ही पूछिए, क्योंकि मैंने तो अभी बताया नहीं।
आठ नवंबर को फिल्म रिलीज हो चुकी है, तो अभी तक का जो रिव्यू देखने को मिल रहा है वो कैसा है?
मैं माइंड ब्लोइंग, आज दसवां दिन है, दसवां दिन है आज, लगातार हाउसफुल जा रही है। अगर मैं दो या तीन जगह छोड़ दूं जो पंजाबी बेल्ट है या कहीं, तो उसके अलावा पूरा Haryana हाउसफुल जा रहा है। ऑलमोस्ट एक आध शो में कभी नाइन्टी परसेंट हो जाता है, अदरवाइज पूरा Haryana हाउसफुल जा रहा है। तो मैं आ, पूरे Haryana को dada lakhmi फिल्म टीम की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया बोलना चाहता हूं कि मतलब मैं सच बताऊं तो मैं अकेला बैठ के रोता भी हूं कि पता नहीं मुझे कितनी गालियां पड़ती अगर ये फिल्म ख़राब बनती तो, कितना कितना मतलब झेलना पड़ता है, क्योंकि पाँच छः साल हो गए। कईयों ने तो ये बोलना शुरू कर दिया कि अरे मुगले आजम बना रहा है कि मैंने भाई बना दे, बना दो यार, बड़ी मुश्किल से तो मन का काम करने का मौका मिला है। तो मन का काम है ये मेरा, ये मेरा ड्रीम है, ये मेरे मेरी अंतरात्मा का काम है। ये मैंने सबकी सुनी लेकिन की मैंने अपनी, क्योंकि यही <clears throat> मैंने बोला एक बार कोई बोला एक आइटम सॉन्ग रख दो भाई, कोई बोला यार ग्लैमर तो होना चाहिए कुछ, कोई बोला कॉमेडी तो डाल के मैं मैं बोला एक बार बस dada lakhmi बना दो जो मेरे मन में है। तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, हो सकता है आपका पॉइंट ऑफ व्यू अलग हो dada lakhmi का, पर मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है, उसकी संगीत की तड़प और उसका संघर्ष और उसकी आवाज़ का जाना और वापस आना, बस यही है मेरी फिल्म पार्ट वन, इतना ही है।
सर, bollywood movies में आपने बहुत सारे सीन किए हैं, ग्लैमरस से लेके तमाम तरह की भूमिकाओं में आप नजर आए हैं। अब सडनली एकदम कट ऑफ, एक संस्कृति गांव, Haryana गांव, उसकी जो संस्कृति, लोक कलाएं, लोकगीत वो दिखाए गए हैं। तो सर इसका आपके पास विचार कहां से आया कि हमें ये चीज़ करनी चाहिए, लोगों तक ये संदेश पहुंचाना चाहिए, haryanvi लोक कला संस्कृति को झलकाना चाहिए, इसके बारे में बताइए।
नहीं, मतलब इंडस्ट्री काम मैं करता रहता हूँ अभी तो, क्योंकि अभी मैं पहली बार इतना लंबा या शूटिंग के वक्त था या अब हूँ बॉम्बे से दूर, क्योंकि मेरे बिना प्रमोशन होगा नहीं, मुझे रहना ही पड़ेगा प्रमोशन में। तो <clears throat> क्योंकि बाकी सब मिलते रहते हैं, लेकिन रामपाल जी और हम जो दो लोग ऐसे हैं, और कभी कभी ये हमारे डायरेक्टर साहब रविंद्र जी, जो हमेशा हम साथ रहते हैं। बाकी लोग जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ से जुड़ जाते हैं अपने आप, क्योंकि सब, सब पूरे Haryana में लोगों ने काम किया है, हर डिस्ट्रिक्ट में काम किया है। तो आ, एक बार एक बार मैं जैसे सिंह is king है, राउडी राठौड़ है, ये फिल्में हैं मेरी, लेकिन मुझे ना सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती है। सच बताऊं, मुझे सेटिस्फेक्शन वैसी फिल्मों से मिलती है जैसे अब तक छप्पन हो गई, या गंगा जल लगान हो गई, या फिर अभी ये आने वाली है dada lakhmi, छिपकली एक आने वाली है, एक एक वो आने वाली है, क्या नाम उसका, मूसो, ये मेन रोल है इनमें। ये मेरी सेटिस्फेक्शन के काम। आप आइए इधर आइए, ये हमारी देखो फिल्म में मेरी बहन बनी है सुमित्रा हुड्डा पेडनेकर जी, ये भूमि पेडनेकर इनकी बेटी है, और ये बहुरानी और सांझी दो फिल्मों के मन्ना आवे हिचकी, इनके ऊपर फिल्माया गया था। ये और भी कई गाने हैं और कई फिल्में हैं इन्होंने जो की हैं, लेकिन ये दो में मेन हीरोइन थी और बहुत ही कमाल की फिल्में हैं, मैंने दोनों देखी हैं। और इस फिल्म के अंदर धनतो मेरी बड़ी बहन का किरदार इन्होंने किया है, सुमित्रा हुड्डा जी ने। आप इनसे बात कीजिए पहले।
मैम, आपने जो बहन का किरदार निभाया है, उस किरदार को निभाने में कितनी मुश्किलें आपके सामने आई, कितना मुश्किल भरा रहा ये सफ़र?
पहली बात तो ये टाइम पीरियड, हम सौ साल पे पीछे गए थे और डिफ़िकल्ट तो था क्योंकि आज के जीवन से उस जीवन में जाके उसको निभाना, और अगले में और मज़ा आएगा क्योंकि मैं इनके कान खींचूंगी।
अच्छा।
हाँ, और काफ़ी
बड़ी बहन छोटों को जिस तरीके से डांटती है तो वो आप डांटते हुए इन्हें नजर आएंगी। हाँ
बिल्कुल बिल्कुल, डांटते हुए भी, मारते हुए भी, सब करते नजर आऊंगी।
ये इन दोनों बहन भाइयों का प्यार सबसे ज़्यादा था पूरी फिल्म के फिल्म के अंदर, जीवन में जो मुझे पता चला पढ़ने में या सुनने में जो आया, धनतो और लक्ष्मी का अगाढ़ अगाढ़ प्रेम था।
<laughs> हाँ, जैसे आ, हमारे जो देहात है और हमारा जो समाज है, उसमें मेरे ख्याल से भाई बहन का जो प्यार है वो उस गीतों में भी आता है और हर जगह आता है, और इस फिल्म में आप उसको साकार होता देखेंगे।
ठीक।
और वैसे भी हमारी बड़ी बहन
तो अभी हमारे साथ ये फिल्म के जो डायरेक्टर हैं वो भी हैं यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं, प्रोड्यूसर है सर हैं, उनसे भी जान लेते हैं कि क्या कुछ खास रहा है और कितना इनके लिए जो अहम रही है ये फिल्म।
प्रोड्यूसर है जी, प्रोड्यूसर है रविंद्र राजावत।
चलिए जानते हैं उनसे। सर सर ये जो लख्मीचंद सर के ऊपर जो फिल्माई गई है फिल्म, तो ये आपके लिए कितनी अहम है?
जी, बहुत अहम है, हर फिल्म अहम होती है, ये तो है ही है। और
सर ये फिल्म अहम तो होती है, लेकिन ये फिल्म haryanvi है, तो इसमें जो लोक कलाएं संस्कृति झलकाई गई है उसको देखते हुए कितनी अहम है?
देखिए इतनी अहम है ये तो पहले था, अब तो ऐसा हो गया है क्योंकि फिल्म सुपरहिट हो गई है, फिल्म सभी जगह हाउसफुल है, तो ये बहुत अच्छी लग, अच्छा लग रहा है। और लोग इससे ये साबित होता है कि लोगों को आप अगर अच्छा सिनेमा दिखाएंगे तो लोग लाइक करेंगे। हम लोग अगर अच्छा सिनेमा ही नहीं दिखाएंगे तो लोग कैसे जाएंगे थिएटर में। तो इससे बिल्कुल क्लियर हो गया है कि अच्छा सिनेमा बनाइए, अच्छी फिल्म बनाइए, लोग देखने के लिए जाएंगे। और अभी अभी हम कॉन्फिडेंट है कि अगला जो फिल्म बनाएंगे उसके अंदर और बेहतर करने की।
जैसा कि आज का दौर चल रहा है कि सेक्सी ग्लैमरस और बहुत सारी मूवी ऐसी हैं जो लोगों को अट्रैक्ट करती हैं, तो ऐसे में आपने एकदम से काया पलट दी है, मतलब ज़मीनी स्तर से जुड़ी हुई चीज़ों को आपने दिखाया, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए ये तो यशपाल जी की मेहनत और उससे हुआ है। और सच्चाई ये है कि लोग ये सब गंद बहुत देख चुके हैं, इस तरह की फिल्में बहुत देख चुके हैं, यूट्यूब पे बहुत कंटेंट है इस तरह, पक भी बहुत चुके हैं।
पक भी बहुत चुके हैं।
तो अभी अच्छा कंटेंट चाहिए और एक बच्चों को आप क्या दिखा रहे हैं ये भी आपको दिखा। तो हम लोग की जो फिल्म है ये बहुत बेहतरीन फिल्म है और अच्छा लग रहा है कि अच्छी फिल्म को लोग सराह रहे हैं, ये अच्छी बात है।
एक सर और भी हैं, चलिए उनसे जानते हैं इस फिल्म के बारे में। एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं रामपाल बलार, चलिए उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। सर आप क्या कहेंगे?
मैं इसमें एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हूँ और haryanvi सिनेमा से मैं नाइनटीन एटी फोर से जुड़ा हुआ हूँ।
जी जी
चंद्रावल जब बनी मैं उसमें असिस्टेंट डायरेक्टर था और इसमें मैं एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हूँ। तो वो दौर भी देखा, ये दौर भी देखा है। तो इस फिल्म का जो लुक एंड फील है वो टोटली डिफरेंट है और उसमें म्यूज़िक हैवी था, इसमें म्यूज़िक भी बहुत अच्छा है क्योंकि उस फिल्म में जो चंद्रावल में जो म्यूज़िक अरेंजर थे उत्तम सिंह जी थे, इसमें Uttam Singh as a music director हैं, जो कि बहुत ही एक ऐसा म्यूज़िक दिया कि लोग बिल्कुल मस्त हो जाते हैं।
जी
और जहाँ तक बनाने का है, काफ़ी गैप के बाद haryanvi सिनेमा आया है। ऐसा सिनेमा लोग कहते थे haryanvi सिनेमा कहाँ है, haryanvi सिनेमा, क्योंकि हमने haryanvi सिनेमा बनाया ही नहीं, प्रॉब्लम ये रही। और उसके बनाने से क्या हमारे दर्शक भाग गए और थिएटर वाले भी भाग गए। हम जाते कोई क्यों फिल्म बना ले लेकर आए, जैसे यही फिल्म लेकर आए हमें अच्छे, अरे छोड़ो जी ऐसा ही है, बड़ा बड़ी दिक्कत हुई हमें शुरू शुरू के अंदर। पर अब माहौल बदल गया, लोग कहते हैं हमारे यहाँ लगाओ ना फिल्म, तो चढ़ते सूरज को सलाम है, सभी कह रहे हैं बहुत अच्छा सिनेमा बना। इसमें सारी मेहनत यशपाल जी की है। सबसे पहला तो इनका है, इन्होंने पैसा लगाने की हिम्मत दिखाई इस बायोपिक पर, और फिर यशपाल जी के एक मन में था कि मुझे ऐसी बनानी है। शुरू में हमने शेड्यूल रखा था तीस दिन का, क्योंकि बजट Haryana सिनेमा है तो थोड़ा। यशपाल जी बोले नहीं, करते गए करते गए साठ दिन लग गए, डबल बजट हो गया इसका। पूरी गर्मी में इन्होंने शूट शेड्यूल रखा। मैंने भी पूछा गर्मी में क्यों रखा, कहता जो लगान की लुक एंड फील है ना वो इसमें आएगी, और वही आई है, वही कलर वही फील, ऐसे ही घर बार जो
वो सब देखने को मिल रहा है। पोस्टर भी, ये ट्रेलर का जो पोस्टर बना है गजब का है।
सो।
जो एक इस फिल्म में जान डाली है ना, वो तस्वीरों के माध्यम से भी झलक रही है।
हाँ, तस्वीरों के आप देखना, जितनी भी ड्रेस माला डे इसके अंदर है, कॉस्ट्यूम डिजाइनर है जो रुदाली की कॉस्ट्यूम डिजाइनर थे, अवार्ड विनर है, वो रखी है हमने इसके अंदर। उसने पूरे नए कपड़े हमने बनवा के उसको पुराना कलर दिया, रंग दिया, तो चाय कॉफ़ी के उसमें पानी में उसको पुराना बनाया। और हमें मकान नहीं मिल रहे थे आज से सौ साल पहले के, हमें मिले वहाँ पर सिरसा के अंदर कुछ मकान मिल गए, पर गलियाँ पक्की थी, वहाँ सरकार ने बना रखी, उन गलियों को हमने कच्चा किया, उसमें ट्रॉली से वो डाला, रेत डाला और वो वही लुक एंड फील दिया। आप फिल्म देखोगे तो आप पीछे चले जाओगे।
जरूर देखूंगी सर, अब तो मेरी भी मतलब तमन्ना सी जाग रही है कि ये मूवी जरूर देखनी चाहिए।
वही हारे चूल्हे, दामन, पशु और उनका ठाण खोर, जितनी भी चीज़ें थी।
टोटली जो Haryana की संस्कृति है वो इसमें झलकाई गई है।
और जो बुजुर्ग तो कहेंगे अरे ये था हमारा समय, उनको तो अपना दिखाई देगा, और यंग कहेंगे ये क्या है, फिर बुजुर्ग बताएंगे ऐसे होता था ये। तो ये एक मेल है दोनों, कल्चर है, कल्चर है बिल्कुल।
कल्चर दिखाया, haryanvi कल्चर।
तो आप ज़रूर देखो और आप इस मैसेज को आगे दें आपके माध्यम से कि ये एक यूनिक फिल्म है और बहुत गैप के बाद आई है।
बिल्कुल सर।
अगर ये फिल्म हिट होती है तो लोग और भी फिल्म बनाएंगे, अच्छी फिल्म बनाएंगे।
तो अब हमारे साथ अमित भारद्वाज जी हैं, चलिए उनसे जानते हैं इस फिल्म के बारे में। सर, आ, कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि इस फिल्म का जो रिव्यू है बहुत दमदार लग रहा है। ट्रेलर से ही पता चल रहा है, जो पोस्टर लगाया हुआ है उस जो दमदार जो भूमिका है, जो मेहनत है, वो इसमें झलक रही है। तो कहीं ना कहीं ये भी सुनने में आ रहा है कि जो Haryana के सी एम साहब हैं वो इतने प्रभावित हुए हैं कि उन्होंने इस फिल्म को छः महीने के लिए टैक्स फ्री कर दिया है। क्या कहेंगे?
नहीं, सबसे पहले तो मैं दादा लख्मी की जो एंटायर स्टार कास्ट है और Yashpal Sharma जी हमारे बड़े भाई, बलारा जी और जो इसके प्रोड्यूसर हैं रविंद्र रजावत जी, उन सबको और पूरी टीम को, सुमित्रा हुड्डा जी और ये एक एक आदमी, चाहे वो कैमरामैन हो, चाहे वो कहानी जिसने लिखी हो या म्यूज़िक दिया हो, सबको मैं बधाई और शुभकामनाएं देता हूं कि Haryana में बहुत अरसे बाद मेरे ख्याल से लोग चंद्रावल को याद रखते हैं, या मेरे ख्याल से उसके बाद ये जो मूवी है dada lakhmi, इसको याद करेंगे। इतना ज़बरदस्त रिएक्शन जो पब्लिक से देखने को मिल रहा है वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है। बड़ी बारीकी से आप देखिए इस पिक्चर को, इसमें इमोशंस को और एक एक रिलेशन को जिस बारीकी से दर्शाया गया है, तो वो बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक को दिखाने के लिए बहुत अच्छी मूवी है। और मैं Haryana के सभी लोगों से अपील करूंगा, और Haryana Haryana नहीं, मैं तो कहता हूं ये पूरे हिंदुस्तान में दिखानी चाहिए कि हमारी संस्कृति Haryana की कैसे थी और इसको हम बढ़ा किस तरीके से सकते हैं।
तो कहीं ना कहीं आ, ये लोगों के लिए, आज के युवाओं के लिए भी एक संदेश है इसमें कि जो आज मॉडर्निटी के पीछे भाग रहे हैं, जो अपनी संस्कृति को छोड़ते हुए जा रहे हैं, तो वो इस मूवी में नजर आएगा
देखिए, मॉडर्निटी का मतलब एक्चुअली लोग ना गलत समझ जाते हैं। मॉडर्निटी का मतलब ये होता है कि हम एजुकेशन लें, रोज़गार को अपनाएं। मॉडर्निटी का मतलब ये नहीं होता कि और अपने कल्चर के साथ, क्योंकि अगर हम कल्चर ही छोड़ देंगे तो सब कुछ ख़त्म है।
और अपने कल्चर के साथ आगे बढ़ें।
जीवन कल्चर के ऊपर ही आधारित है और हमारे को बड़ा गर्व है, बहुत ही हम तो गर्व महसूस कर रहे हैं एज ए भाई हम Haryana के ही हैं। तो ये haryanvi movie ये सबकी ज़बान पे आज की डेट में। और dada lakhmichand बहुत बड़े फोक सिंगर हुए हैं, बहुत बड़े आ, सांगी जिसको कहते थे, तो ये बच्चों को तो बच्चों को पता ही नहीं सांगी कौन होता है, तो ये अब बच्चों को भी पता लग जाएगा कि सांगी कौन हुआ करते थे और वो कैसे गीत गाया करते थे। तो ये हमारे बच्चों को भी संदेश देने के लिए एक बहुत अच्छी पहल है और मैं पूरी टीम को ये शुभकामनाएं और आगे फ्यूचर के लिए भी, पार्ट टू के लिए भी शुभकामनाएं देता हूं कि जिस तरह ये चल रही है, हाउसफुल चल रही है, वो उससे भी ज़्यादा अच्छा काम करेगी। Thank you.
तो जैसा कि आपने सुना, ये जो फिल्म है haryanvi कल्चर को लेकर बनाई गई है। छह साल की कड़ी मेहनत के बाद इस फिल्म को दर्शाया गया। इस फिल्म में जो सीन है गांव से रिलेटेड है, ज़मीनी स्तर से जुड़े हुए हैं, लोक कलाएं haryanvi की जो है वो इसमें दिखाई गई हैं, गीत, कला, संस्कृति। और मैं साफ साफ शब्दों में कहूँ तो अपने बच्चों को लाकर इस फिल्म को दिखाइए, क्योंकि ये फैमिलियर फिल्म है। और कहीं ना कहीं एक संदेश इसमें ये भी जा रहा है कि जो अपने जो कल्चर है, मॉडर्निटी अपनाइए, कोई बुराई नहीं है, लेकिन जो अपना कल्चर है, अपने जो लोकगीत है, अपना जो गांव है, वहाँ की वेशभूषा है, वहाँ की जो बातें हैं, वहाँ की जो दुनिया है, उसको मत भूलिए। कहीं ना कहीं इस फिल्म में यही दर्शाया गया है। इस पोस्टर को भी देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दमदार भूमिका Yashpal Sharma निभाते हुए इस फिल्म में आ, मेन लीड रोल अहम निभा रहे हैं। और इस फिल्म को, ये फिल्म आठ नवंबर को रिलीज हो चुकी है। मैं भी आपसे अपील करूंगी कि इस फिल्म को और haryanvi कल्चर को बारीकी से देखने का अगर आपके पास समय है तो ज़रूर आइएगा और जानिएगा haryanvi कल्चर को। फिलहाल कैमरा पर्सन सुरेश तान्या के साथ मैं अंजू भाटी, news broadcast चौबीस। नमस्कार।